हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाठ छः। क्या नाम है पाठ छः? और पाठ का नाम है Mera Ek Sawal। क्या है? Mera Ek Sawal, ठीक है। और बच्चों वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है। आप जो लाइक करते हैं ना, उससे मुझे बहुत बढ़िया लगता है कि कम से कम मेरी जो मेहनत है वो रंग ला रही है और आपको उससे फ़ायदा भी मिल रहा है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले है Question Answer। आप, मैं चाहता हूँ कि आप इस पाठ को ज़रूर पढ़ लें एक बार, ठीक है। और नहीं भी पढ़ा है आपने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसके अनुसार भी समझ सकते हैं। देखो पहला क्वेश्चन है कि किसान ने भारत माता का सवाल किस तरह सुलझाने की बात कही है। अब अगर आपको वीडियो में क्लियर नहीं दिख रहा है तो प्लीज़ आप जो है इंक्रीज़ कर लें क्या क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी, ठीक है। तो किसान ने भारत माता का सवाल किस तरह सुलझाने की बात कही है, तो भैया जो किसान है उसने देखो इतनी इजी हैं, आप आराम से इसको लिख सकते हैं। क्या? हल से। इसका आंसर है केवल हल से। जो उसका हल होता है ना किसान का, उससे वो जो है सुलझा देगा, ठीक है, भारत माता का सवाल। हल, किसान के हल से, जो हल होता है ना, ठीक है, उससे। तो पहला आंसर हो गया, ठीक है। दूसरा है ज्ञान का दीप जलाकर कौन सी समस्या हल करने की बात कही है, तो दो ज्ञान का दीप जलाकर, देखो दूसरा है जी है खा, भारत माता के गौरव की, है ना, भारत माता के गौरव की, ठीक है। अगला है उत्पादन कौन बढ़ाता है, तो इसका आंसर है मजदूर। तो कितने इजी आंसर है बिल्कुल। अगला है शिक्षक भारत माता का सवाल कैसे हल करेंगे, तो पढ़ा लिखा कर। शिक्षक कैसे हल करेंगे? पढ़ा लिखा कर, ठीक है, पढ़ा लिखा कर। अगला है कि भारत माता ने किस किस से सवाल किए हैं, सूची बनाई है, तो इसको मैंने इधर लिख दिया है इड़ा। तो देखो ये दिखा है क्यों किस किस से सवाल किए हैं, किसानों से, सैनिक से, विद्यार्थी, मजदूर और शिक्षक। तो आप इस पूरे को लिख सकते हैं आंसर नंबर इड़ा में, किसान, सैनिक, विद्यार्थी, मजदूर, शिक्षक, ठीक है। अब चलते हैं हम अगली पर। अगला क्या है, आपसे कहा गया है कि निम्नलिखित शब्दों के उदाहरण के अनुसार अन्य शब्द लिखिए। तो भैया इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें है आपका क्या, राइमिंग वर्ड, यानी तुकबंदी वाली। तो देखो ढोल का जैसे उनने करा है, ढोल का बोल गोल मूल तोल, तो हम इस तरह से कर देंगे। भाल का बाल खाल बाल ताल, ठीक है। हल्का जल नल कल बल, इधर माता का जाता नाता भाता दाता, फिर बच्चा का सच्चा कच्चा अच्छा लच्छा, ठीक है। बस राइमिंग वर्ड है तो हम मिला दिए। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, question number two. Question number three में आपसे क्या दिया गया है कि पढ़िए और समझिए। तो देखो समझना कुछ नहीं है, समझ इसमें है क्या, सर्वनाम की परिभाषा दी गई है आपको। किसकी? सर्वनाम की। सर्वनाम की परिभाषा दी गई है कि दूसरे वाक्य में लता संज्ञा की जगह अपने सर्वनाम का प्रयोग कर रही है। तो देखो जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर होता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। ये जो है आपकी परिभाषा दी गई है, ठीक है। अब अगला क्या है देखिए, दूसरे क्वेश्चन में है जो आपको तालिका दी गई है कि अगर पहले खाने में लिखी हुई पंक्तियों की को लकड़ी कहें, लड़की कही तो किस तरह कहेगी। दूसरे खाने में लिखी, अब देखो यही जो जैसे मैं पढ़ लिख कर मेटूंगा जंजाल, यही अगर लड़की कहती तो कहती मैं पढ़ लिख कर मेटूंगी जंजाल, और अगर दोनों कहते तो क्या कहते, हम पढ़ लिख कर मेटेंगे जंजाल। इसमें जो है लेखक ने केवल कुछ नहीं इसमें दिया गया है जिससे आप क्या लिंग और लिंग का पता कर पाएँ। जैसे कि यहाँ लड़का बोल रहा है तो कैसे बोलेगा, वो इधर स्त्रीलिंग इधर पुल्लिंग है ना, वो इधर आपको बहुवचन कर दिया कि अगर अब बहुवचन हो जाए तो बहुत सारे लोग जैसे हम मिलकर बोले तो कैसे बोलेंगे। तो मैंने इधर देखो आप इसको आराम से नोट कर सकते हैं, ठीक है। इधर है जैसे मैं उत्पादन बड़ा करूंगी तुझको माला माल, दोनों मिलकर बोलेंगे हम उत्पादन बड़ा करेंगे तुझको माला माल, ठीक है। मैं खेतों में अन्न उगाकर कर दूंगी खुशहाल, हम खेतों में अन्न उगाकर कर देंगे खुशहाल। मैं पढ़ लिख कर कर दूंगी तेरा एक सवाल, हम पढ़ लिख कर हल कर देंगे तेरा एक सवाल, ठीक है। ज्ञानदीप से हल कर दूंगी तेरा एक सवाल, और हम ज्ञानदीप से हल कर देंगे तेरा एक सवाल, ठीक है। इधर आपको स्त्रीलिंग में और ये जो है आपका पुल्लिंग में हो जाएगा, पुल्लिंग नहीं बहुवचन में, ठीक है। अब आपको क्या दिया गया है अगला, अब हम देखेंगे अगले पर क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे कहा गया है कि पढ़िए समझिए उदाहरणों के अनुसार लिखिए। तो पढ़ लिख कर पढ़ा लिखा कर, तो चल फिर कर चला फिरा कर, है ना, लड़ भिड़ कर तो लड़ा भिड़ा कर, मिलजुल कर तो मिला जुला कर, घूम फिर कर तो घुमा फिरा कर। इसको आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। और अगला क्या है, सोचिए और लिखिए। सोचिए में क्या करना है कि यदि क्या होगा, यदि किसान हल नहीं चलाएंगे तो खाने के लिए अन्न प्राप्त नहीं होगा, ठीक है। दूसरा क्या है, छात्र पढ़ाई नहीं करेंगे तो देश का भविष्य उज्जवल नहीं होगा, ठीक है। अगला है, सब मिलकर कार्य नहीं करेंगे तो कार्य अधूरा या देर से होगा, ठीक है। I hope guys कि आपको समझ में जरूर आया होगा मित्रों। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care, bye bye.